सब्सक्राइब कराने के लिए और नारी की रक्षा को बढ़ाने के लिए मैं अम्रिता पांडे आप सभी के सामने एक कवीता प्रस्तुत करने जा रही हूं जिसका शीर्शक है मैं नारी हूं मैं स्त्री हूँ मैं नारी हूँ मैं कली हूँ मैं फुलवारी हूँ मैं दर्शन हूँ मैं दरपण हूँ मैं नाध हूँ मैं ही गर्जन हूँ मैं बेटी हूँ मैं माता हूँ मैं बलिदानों की गाथा हूँ मैं श्रीमत भगवत गीता हूँ मैं द्रौपती हूँ मैं सीता हू पूर्चों की उत दुन्या ने मुझे कैसी नियती दिखलाई कभी जुए में हार गए तो कभी अगनी परिक्षा दिलपाई कभी जुए में हार गए तो कभी अगनी परिक्षा दिलपाई कल युग हो या सत्युग हो इल्जाम मुझी पर आता है क्यों घनी अंधेरी सरकों प मेरी मुठी बंद जाती है दिलकी ध्रकन बढ़ जाती है m貫ासिने मेरे गप्राहत जानी किसका साया है जानने किसकी आंधेरे में अन्याथों ने मुझको बाहों में खीच लिया एक ने मुद मोध्र हांथ और अचैसर्ट नारे के संमान को मिलकर तार तार सा कर डाला, मर्यादा के आचल को फिर जार जार सा कर डाला, मारा है मुझको पीटा है, बालों से मुझे खसीटा है, फिर बरबरता की उन सारी सीमाओं को तोड़ दिया, उन घरनी अंधेरी सड़कों पर फिर मुझे तर्पता छोड़ दिया, सन्ना टूमी चीख रह परिवार वालों की बदनावी होगी सम मुझे यही समझाते हैं यह नई उम्र के लड़के हैं थोड़ा तो बहखी जाते हैं भूल जाओ जो हुआ लड़के तो बच्छी जाएंगे तुम लड़की हो दुन्या वाले तुम पर ही प्रश्ण उठाएंगे क्या क्यों नहीं सब भूल किय वालों क्या शर्म तुम्हें नहीं आती है कैसे भूल जाओं जाओं उन रातों को मुझे को छूते उन हातों को उन सारी तकलीफों को कैसे भूलों उंची खोण मेरे शरीर की चोट तो कुछ दिन में बहुत जाएगी लेकिन मन की पीड़ा तो सारे उम्र ही रह जाएगी सब भूल जाओ और याद रखो यह आखरी गलती आपकी भी हो सकती है कल सड़क पर बिर्जद भेहन या बेटी आपकी भी हो सकती है कर सड़क पर भी जबहन या बेटी आपकी भी हो सकती है और इस एहसास से बढ़कर कोई दर्द नहीं हो सकता है जो नारी का अपमान करे वो मर्द नहीं हो सकता है जब सजा मौत की लागू होगी सारे दोशी लड़कों पर और आ प्रणलों मेरे साथ और यह आवान करो अपनी मर्यादाओं को समझो और नारी का सम्मान करो नारी का सम्मान करो दन्यों